कि जो केवल रुकावटों के लिए रुकावटें डालने की राजनीति थी, जिसका नेतृत्व Congress पार्टी कर रही थी, वो विफल हो गई। उनका उद्देश्य केवल ये था कि सरकारी कामकाज, कानून बनाने की व्यवस्था जो है संसद में, उसमें रुकावटें पैदा करना। लेकिन जो भारतीय लोकतंत्र की ताकत है और जो भारत के सांसदों की एक सूझबूझ है, वो हावी रही है। इसलिए आज Mining लॉ भी पास हुआ, आज Coal ब्लॉक एलोकेशंस का कानून भी पास हुआ। दोनों कानूनों का जो महत्व है कि अब सरकार की मनमानी से ना मिनरल किसी को दिया जाएगा, ना Coal किसी को दिया जाएगा, नीलामी होगी। और नीलामी में जैसा कि अभी हमने देखा है, Coal ब्लॉक की नीलामी में सैकड़ों करोड़ रुपए सरकारी खजाने में आएंगे और केंद्र सरकार जिन राज्यों में से ये मिनरल या खदान या कोयला निकलेगा, ये सारा पैसा उनको देगी। और इसका असर ये होगा कि जो मिनरल और Coal बेयरिंग राज्य हैं, जो अधिकतर वो राज्य हैं जिनमें आर्थिक प्रगति की आवश्यकता है, जहां वनवासी क्षेत्र हैं, उन राज्यों की अर्थव्यवस्था में बहुत लाभ होगा। दूसरा लाभ इसका ये होगा कि जो देश के उद्योग को कोयला या खजान खदान चाहिए, उसकी कमी उनको नहीं महसूस होगी, वो पर्याप्त मात्रा में होगा। और स्वाभाविक है कि तीसरा इसका लाभ ये होगा कि जो भ्रष्टाचार के आरोप लगते थे, मनमानी के लगते थे, अब वो नहीं लगेंगे। केवल कंप्यूटराइज्ड ऑक्शन इसका होगा और ये एक अच्छी व्यवस्था होगी। इसके साथ साथ आज विदेशों में किसी की संपत्ति है या किसी के पास कोई साधन है, तो उसके संबंध में उनके ऊपर टैक्स लगाना और जो विदेशों में अपनी संपत्ति या अपने साधन रखता है गैर कानूनी तरीके से, उनके खिलाफ क्रिमिनल केसेस चलाना, उसका एक महत्वपूर्ण विधेयक भी सरकार ने लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस किया है।